नमस्कार साथियों, SSC जीडी का एग्जामिनेशन की डेट आउट हो चुकी है, तो एग्जामपुर लेकर आया है SSC जीडी का 60 दिन का टारगेट आचार्य बैच, जिसमें आपको मिलेंगी daily live classes, PDF notes, practice questions और भी बहुत कुछ। तो अपनी तैयारी को और भी मजबूत करें, अभी डाउनलोड करें एग्जामपुर का ऑफिशियल ऐप और जुड़े हमारे आचार्य बैच से। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं।
Welcome to SSC exam exampur. मैं विशाल एक बार फिर से स्वागत करता हूं आप सभी का SSC exam exampur पर। हम एग्जामपुर कलम से क्रांति। जैसा कि आप सब लोग जानते हो, डेली दोपहर में करेक्ट दो बजे करंट अपडेट स्टैटिक क्लास होती है। जितने भी क्वेश्चंस आपके CURRENT AFFAIRS के बनते हैं उन सभी से स्टैटिक CURRENT AFFAIRS निकाल के जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं डेली हम आपकी उसके लिए क्लास लेते हैं। आज की जो क्लास नंबर है वो 24 क्लास नंबर है मेरी तरफ से। आज मेरी आपके लिए 24 नंबर की क्लास है जो करंट अपडेट की क्लास होती है आपकी। और सर करंट अपडेट होता क्या है आप सभी को पता है, शायद इसकी शुरुआत हमने ही पहली बार इस पूरे यूट्यूब पे की है कि करंट अपडेट नाम की कोई चीज होती है जो एग्जाम में सबसे ज्यादा सिर्फ ही जरूरी होती है। और ऐसा कोई भी फैक्ट नहीं है जो एग्जाम में जरूरी हो, होता है तो सिर्फ करंट अपडेट। मैथमेटिक्स इंग्लिश को छोड़कर सब कुछ अपडेट होगा तो किसका होगा, तो याद रखना सिर्फ करंट अपडेट का होगा। ये बात सर आप कह रहे हो, नहीं ये बात हम नहीं, खुद टीसीएस कहती है, खुद एग्जामिनर कहता है, खुद वो स्टाफ कहता है जहां से पेपर बनते हैं, जहां से पेपर बनाए जाते हैं, ठीक है, without any discipline but you follow only current event. मतलब जो आपको सिर्फ और सिर्फ करंट इवेंट को फॉलो करना है और आगे बढ़ते रहना है। सर ऐसे क्वेश्चंस कैसे बनते हैं, उसी क्वेश्चंस को कराने के लिए हम आपके सामने करंट अपडेट कोई बड़ी चीज नहीं होती, बट CURRENT AFFAIRS को घुमा घुमा के स्टैटिक जो बनाई जाती है, एग्जामिनर जो पूछता है वही करंट अपडेट होती है। जब भी स्टूडेंट अपने पेपर से बाहर निकले देने के बाद, तब वो हमेशा आपसे एक बात कह दे कि पेपर बहुत ही कठिन आया था, पेपर बहुत ही टफ आया था। इसका मतलब ये यही होता है कि पेपर में उसने जरूरत से ज्यादा अपडेट पूछ दिया है। और इसीलिए हम आपके सामने डेली 25 क्वेश्चंस अपडेट लेके आते हैं जो सारे के सारे economy, polity, chemistry, physics, biology, चाहे वो CURRENT AFFAIRS के क्यों ना हो, चाहे हिस्ट्री के क्यों ना हो, सारे के सारे क्वेश्चंस आपको दो दो तीन तीन चार चार इस श्रृंखला में आपको सारे क्वेश्चंस मिलेंगे। और मेरा टारगेट रहेगा, आज तक हमने आपको जो भी पढ़ाया है, मेरे यूट्यूब पे पहली क्लास 27 अक्टूबर को हुई थी और याद रखना आज के एक महीने पहले हमने आपका ये श्रृंखला स्टार्ट की है, मतलब 24वीं क्लास है। और हम आपको लगभग में डेली करंट अफेयर के साथ एक साल कवर करते हैं, डेली सीए के साथ एक साल कवर करते हैं, जो आप सभी लोग जानते हो सुबह पांच बजे। तो इस सेशन में आपके लिए सबसे महत्वपूर्ण चीजें होंगी, चाहे हम लोग एमटीएस की बात की जाए, SSC जीडी की बात की जाए। एमटीएस का प्रतिज्ञा बैच लॉन्च हुआ था, आपको पता होना चाहिए, और SSC जीडी के लिए सबसे बेहतरीन कोर्स आपका आचार्य बैच लॉन्च हुआ है, जो आपको पता होना चाहिए। और सबसे बड़ी खूबी आचार्य बैच की ये है, जब ये लॉन्च हुआ था तो चौदह सौ निन्यानवे का था, अब इसके रेट मात्र नौ सौ निन्यानवे कर दिए गए, जो आपके एग्जामिनेशन के लिए बहुत ज्यादा उपयोगी रहेगा। महत्वपूर्ण बैच आपके लिए लॉन्च है SSC MTS का आचार्य बैच, आचार्य के अकॉर्डिंग। तो याद रखना SSC MTS, SSC जीडी के लिए आप इन 25 क्वेश्चन को कर सकते हो, जिसके आंसर 20 में से प्लस हो, याद रखना वो कमेंट जरूर करे और एक बार मुस्कुराए कि वो बहुत अच्छी तैयारी के साथ आगे बढ़ रहा है, चाहे आप यूपीएसआई की ही तैयारी क्यों ना कर रहे हो, क्योंकि इस, इस सेशन में जो भी आपके 25 क्वेश्चन होंगे, 25 क्वेश्चंस में आप लोग चाहे SSC के किसी एग्जाम की या रेलवे ग्रुप डी मेरा फोकस रहेगा उस पर। पुलिस याद रखना, यूपी पुलिस मेरा अगला टारगेट है, यूपी पुलिस मेरा अगला टारगेट है। SSC MTS एग्जाम होने के बाद SSC जीडी और SSC जीडी के बाद यूपीएसआई मेरा अगला टारगेट होगा। इसी के साथ बैंक लेवल में स्टेट एग्जाम, चाहे कोई राज्य हो, चाहे किस, कोई भी स्टेट पीईटी का एग्जाम हो, सभी एग्जाम के लिए ऑल सब्जेक्ट अपडेट मेरे पास आपका रहने वाला है। इसी के साथ चलते हैं आज के पहले क्वेश्चन पे। पहला क्वेश्चन ही आपके दिमाग में घुमा देने वाला क्वेश्चन आपके सामने है। क्वेश्चन कह रहा है वर्तमान में कितने जी थर्टी थ्री देश हैं। तो बताइए वर्तमान में जी थर्टी थ्री में कितने देश हैं। ये वो क्वेश्चन है जो लगभग में, क्योंकि क्वेश्चन कह कुछ और रहा है, यहाँ पे जी लिखा है और आपको हमेशा सबने पढ़ाया कि जहां पर जी लग जाए उसके बाद देशों की संख्या आ जाए, वहां पर क्या आ जाए, देशों की, याद रखना वहां पर क्या आ जाए, देशों की संख्या आ जाए। तो जो देशों की संख्या है यह रियलिटी में देश होते हैं, यह क्या होते हैं, टोटल देश होते हैं। लेकिन यहां पर यह फॉर्मूला गलत होने वाला है। यहां पर जी थर्टी का मतलब था, जी थर्टी का मतलब था, लेकिन जी अब जो यहां पर देश हैं वो कितने हैं, अब यहां पर जी में टोटल देश कितने हैं, नंबर ऑफ कंट्री, याद रखना number of country, number of country. जब भी आप अपना एग्जाम देखो दोगे, किसी ना किसी एग्जाम में आपसे ऐसे क्वेश्चन पूछ लिए जाएंगे, तो बस आपको बताना है 50, 45, 48 और 52 कुल कितने इसमें देश हैं। आंसर जिसका 45 आ रहा हो, 48 आ रहा हो, याद रखना ये क्वेश्चन हमने आपको कब बताया था, 20 तारीख की करंट अफेयर सुबह 5 बजे पहला क्वेश्चन था कि बिहार में टोटल 48 देशों के साथ में, सबसे पहले याद रखना नंबर ऑफ कंट्री इसमें टोटल 48 हो चुकी है, परंतु इसको जी थर्टी थ्री के नाम से जाना जाता है, जिसकी स्थापना वर्ष 2003 में कर दी गई थी। और याद रखना इसकी अभी हाल में इसका सम्मेलन हुआ है। इसका सर जी क्या हुआ है, करंट, ये स्टैटिक लिखी है लेकिन करंट का इवेंट क्या है, करंट अफेयर का इवेंट ये है कि सम्मेलन हुआ, और सम्मेलन सर हुआ कहां पर, इंडोनेशिया में।
सम्मेलन कहां हुआ है? इंडोनेशिया में इसका सम्मेलन किया गया। और इंडोनेशिया में सम्मेलन के बाद टोटल देशों की संख्या याद रखना, टोटल 21 देश थे, सारे देश नहीं आए हैं, टोटल 21 देश, देशों के टोटल 41 मेंबरों ने, 41 लोगों ने यहां पर इसकी सदस्यता की है, मतलब अपने अपने देशों का प्रतिनिधित्व किया है। अगर इसकी अध्यक्षता इंडोनेशिया ने की है तो इसका प्रतिनिधित्व यानी कि इस सम्मेलन की अध्यक्षता किसके द्वारा की गई थी? याद रखना, अगर आपसे पूछ दिया जाए सम्मेलन की अध्यक्षता, अगर आपसे धोखे से पूछ लिया जाए कि सम्मेलन की अध्यक्षता सर किसके द्वारा की गई है, तो इंडोनेशिया के मंत्री किसके हैं? इंडोनेशिया के मंत्री हैं। तो सर इंडोनेशिया के जो मंत्री हैं उनका नाम क्या है जिसके द्वारा की गई है? मोहम्मद लुहफी। याद रखना उनका नाम है, नाम क्या है? मोहम्मद लुहफी उनका नाम है जिसके द्वारा इसकी अध्यक्षता की गई है। तो सर भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? याद रखना भारत का प्रतिनिधि, भारत का प्रतिनिधित्व, भारत का प्रतिनिधित्व किसके द्वारा किया गया? तो आपको पता होना चाहिए पीयूष गोयल के द्वारा। किसने किया है? पीयूष गोयल के द्वारा इसका प्रतिनिधित्व किया गया। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन स्टैटिक का था और हम लोग कहां पहुंच गए? पीयूष गोयल के भाई के पास पहुंच गए। कहां से उठा कहां पहुंच गया? याद रखना जी थर्टी इक्वल टू कितने? टोटल 48 देश इसमें शामिल है। अपना आंकड़ा जिसका गलत है वो सही कर लें। नंबर है दो, आर्थ शॉट पुरस्कार 2021 के लिए कितने भारतीयों का चयन किया गया था और यह पुरस्कार दिया कहां गया है? करंट अफेयर्स में आपने सबने पढ़ा होगा, करंट अफेयर्स में, क्योंकि जो करंट अफेयर आप पढ़ते हो सिर्फ वही करंट अफेयर आपके सामने है, लेकिन जो पढ़नी चाहिए वो कोई नहीं पढ़ता। क्यों, क्यों नहीं पढ़ता? क्योंकि वहां पर मजा नहीं मिलता है। याद रखना जितने भी, जितने भी इतिहास लिखने वाले थे वो चोर नहीं वीर थे, वो चोर नहीं वीर थे। और इतिहास लिखना है तो थोड़ा कंफर्टेबल जोन से बाहर निकलना पड़ेगा। जो स्टूडेंट कंफर्टेबल जोन में है, सर इसका मतलब क्या होता है? एक छोटा सा उदाहरण है। उदाहरण ये है, जब सुबह चार या पांच बजता है, मेरी क्लास का नोटिफिकेशन जब आपके पास पहुंचता है तो बहुत से स्टूडेंट क्या करते हैं, रजाई चद्दर वगैरह ऊपर लिया और ऊपर किताब को ऐसे रख लिया, है ना, ऐसे रख के और आराम से मुंह पे किताब रख के सो जाते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ता, या मोबाइल रख के मुंह पे सो जाते हैं। याद रखना जो इतिहास रचने वाले होते हैं वो उसी टाइम पे मुंह धो के जस्ट अपोजिट डायरेक्शन में बैठ जाते हैं, कंफर्टेबल जोन से हटकर, क्योंकि वो वो जिंदगी नहीं जीना चाहते जो और गैर लोग जी रहे हैं। आज मेहनत करके वो अपना कल सुधारना चाहते हैं। तो ये क्वेश्चन बताओ कितने भारतीयों को दिया गया, जिसका आंसर दो आ रहा है एकदम करेक्ट है। सर ये दो भारतीय कौन है और किस राज्य से बिलोंग करते हैं? ये भारतीय दो कौन है, किस राज्य से बिलोंग करते हैं? तो क्या करोगे? तो मेरे भाइयों याद रखना विनिशा और विद्युत, इनका नाम क्या है? एक फीमेल है, एक का नाम है विनिशा एक का नाम है विनिशा और एक का नाम है विद्युत। एक का नाम क्या है? एक का नाम विद्युत है। अगर हम लोग यहां बात करते हैं विनिशा की, तो ये कहां से बिलोंग करती है? याद रखना यह तमिलनाडु से। कहां से? तमिलनाडु से। अगर विद्युत की बात करते हैं तो ये दिल्ली से बिलोंग करती हैं। यह अवार्ड सर कहां से दिया जाता है? तो याद रखना इस अवार्ड को लंदन के द्वारा, लंदन द्वारा इस अवार्ड को दिया जाता है। यह किस क्षेत्र में काम करने के लिए? तो याद रखना यह आपके पर्यावरण के प्रति काम करने के लिए इस अवार्ड को दिया जाता है। जिसने जिसने आंसर दिया, सलूट है स्टूडेंट को, जिसका आंसर दो है, दो का दो एकदम आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। क्लियर हो गया? वन लाइनर था। आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर आपका तीसरा, India sixty first software technology park on India STPI centre is in. तो बताइए भारत का इकसठवां software technology park of India केंद्र कहां पर स्थापित किया गया है? त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर या फिर आपके नागालैंड में। यह भारत का इकसठवां और उस राज्य का पहला, भारत का इकसठवां और उस राज्य का पहला टेक्नोलॉजी पार्क होगा, technology park of India. Question number तीन का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तीन का आंसर होगा, क्योंकि ये एक वन लाइनर क्वेश्चन है, यह आपका सिर्फ वन लाइनर क्वेश्चन है, लेकिन करंट के ऊपर हावी है और ये इतना हावी है कि आप सोच नहीं सकते हो। तो बताइए त्रिपुरा, मिजोरम, मणिपुर या फिर आपका नागालैंड। आंसर बी आ रहा है मिजोरम। आंसर यहाँ पे बी आ रहा है मिजोरम, जो कि पूर्णतः गलत है। याद रखना क्वेश्चन का आंसर नागालैंड होगा। नागालैंड में जगह कौन सी है? कोहिमा। कहां पहुंच जाओ? नागालैंड में कोहिमा पर। तो याद रखना नागालैंड कोहिमा, यहां पर जो भी आपकी जनजाति है, यहां पर आपकी जो भी जनजाति है, या फिर यहां पर जितने भी अल्पसंख्यक लोग रहते हैं, या फिर यहां पर आपके जो भी अल्पसंख्यक लोग रहते हैं, यहां पर जो भी व्यक्ति बेरोजगार हैं, जो भी बेरोज बेरोज बे, जो भी व्यक्ति यहां पे बेरोजगार हैं, उनको किया क्या क्या किया जाएगा? उनको सर्च किया जाएगा और उन सभी को यहां पर उनके प्रति रोजगार दिया जाएगा। उनके प्रति क्या किया जाएगा? रोजगार दिया जाएगा। तो इसका शुभारंभ किसके द्वारा किया गया? तो कह सकते हो अल्पसंख्यक पहुंच गए तो कहां पहुंच जाओ? हमारे टेक्नोलॉजी सिस्टम पे। तो किसके द्वारा? तो याद रखना है क्या, software technology park of India, जिसका शुभारंभ आपके नागालैंड के कोहिमा में किया गया। और अब करंट अफेयर का क्वेश्चन ना छोड़कर स्टैटिक बनती है। स्टैटिक में आप क्या पढ़ोगे अब? तो याद रखना जब जनजातियों के लिए किया गया तब जनजातियां कौन कौन सी हैं जो आपके झारखंड से बिलोंग करती हैं। तो याद रखना कल सुबह जो करंट अफेयर्स का टॉपिक है, कल सुबह जो आपके करंट अफेयर्स का टॉपिक है, कल एक राज्य आया है, एक राज्य करंट अफेयर का आया है। आज हम सिर्फ दो क्वेश्चन, अभी सुबह से मुझे सिर्फ दो ही क्वेश्चन करंट अफेयर के मिले हैं जिन पे हम क्वेश्चन बना के आए हैं। एक राज्य ऐसा आया है, वो भी नॉर्थ ईस्ट का नहीं है, वो अपने भारतीय राज्य है। उस भारतीय राज्य में जब आप पहुंचोगे कल की करंट अफेयर सुबह पांच बजे वाली में, तब हम आपका जनजातियों का पूरा टॉपिक करा देंगे कवर, और आपको जनजातियों की लिस्ट पूरी दे देंगे, जो महत्वपूर्ण है उनके नाम बता देंगे, उनको याद करना, जो आगे आने वाले SSC MTS के एग्जाम में, SSC जीडी के एग्जाम में और यूपीएसआई के एग्जाम में बहुत ज्यादा कारगर होंगे। आप कह रहे होगे सर इसी सेशन में बता दो, इसमें हम इसलिए नहीं बता पाएंगे क्योंकि ये क्लास दो से तीन होती है, तीन के बाद स्टूडियो के बाहर लाइन लग जाती है कि सर इसमें मेरी क्लास है, मेरे क्वेश्चन रह जाएंगे मेरे भाई, इसलिए नहीं बता पाएंगे। क्वेश्चन नंबर हमारा चौथा, तीसरा हो गया, हाँ हो गया। चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व उद्यान किस राज्य में स्थित है? किस राज्य में स्थित है? आज ये वो क्वेश्चन है, आज का ये वो क्वेश्चन है। मेरा हर क्वेश्चन, हर क्वेश्चन एक टारगेट से कम नहीं है, हर एक क्वेश्चन एक मिशन के बराबर है, क्योंकि हम खुद एक कह सकते हो एक मिशन पर हैं। बताएंगे जिंदगी में, लाइफ में, जो मेरी लाइफ है, कभी बताएंगे कि आगे क्या होने वाला है, क्यों होने वाला है और क्या हमने रास्ता चुना है, क्या दिमाग में चल रहा है और क्यों चल रहा है। बहुत कुछ है बताने के लिए, बहुत कुछ है समझने के लिए। आपका साथ हो तो रास्ते पे चलने की बात ही कुछ और होगी। तो बताइए क्वेश्चन नंबर चार का आंसर। आंसर सबका आ रहा होगा, बिल्कुल डी आंसर आ रहा है, गुजरात आंसर आ रहा है, ठीक है, गुजरात और आंसर डी आ रहा है। ये डिसलाइक करने वालों को इतनी गुस्सा कहां से आती है, वो भी फालतू में यार। कभी-कभी अच्छा लगता है ये डिसलाइक वाले जब डिसलाइक करते हैं, कभी-कभी बहुत सुकून मिलता है। पता क्यों मिलता है? जब भी गलती करने वाले को, गलती जिसने की है उसको किसी भी चीज से वंचित कर दिया जाता है और बाद में रिजल्ट आता है जीरो, तब वो व्यक्ति ये पूछता है मेरा जीरो क्यों आया, उस व्यक्ति को बताया नहीं जाता और वो निराश होकर अपनी जिंदगी में फेलियर को एक्सेप्ट कर लेता है। ये वही चार या तीन लोग हैं। मेरा, हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, बट एक शर्त रहती है कि जब भी आप पूरे यूट्यूब पे अपनी लाइफ में कभी भी किसी को थप्पड़ मारते हो, जूते मारते हो, किसी को डिसलाइक देते हो, किसी को कुछ भी देते हो, तो उसका रीजन उस व्यक्ति को जरूर बताया करना, उस व्यक्ति को उसका रीजन जरूर बताया करना, ताकि वो अपनी गलती को सुधार के आगे बढ़ पाए। ऐसा ना हो कि वो गलतियां आपके सिर पे आ जाएं। बस थोड़ा सजेशन है मेरा, आपकी इच्छा आप जो करना चाहो, क्योंकि हमने आज तक ना कभी कहा है कि सेशन को लाइक कर दो, सेशन को शेयर कर दो, या सेशन में मुझे एक हजार वाचिंग चाहिए। हमें कोई फर्क नहीं पड़ता। फर्क पड़ता है कि जितने भी रेगुलर थे उनका सिलेक्शन हुआ या नहीं हुआ, नहीं हुआ तो आगे उनको क्या कराना है, क्यों कराना है, कैसे कराना है, हर मोड़ पर उनका साथ देना है। तो क्वेश्चन हमारा का चौथे का आंसर जो होगा गुजरात होगा। करंट अफेयर का क्वेश्चन ये है, आपने अभी पढ़ा होगा करंट अफेयर्स में ये पढ़ा होगा कि नाम क्या था मेरे भाई, धौलावीरा। हम लोगों ने नाम पढ़ा था धौलावीरा, और ये धौलावीरा कहां पे स्थित है? ये हमारे गुजरात में स्थित है, ये हमारे गुजरात में स्थित है और यूनेस्को की साइट बना है। यह क्या बना है, याद रखना, यूनेस्को का यूनेस्को का मतलब हेरिटेज साइट बनी है, यूनेस्को की हेरिटेज साइट बनी है, हेरिटेज साइट बनी है। अगर आपसे पूछ दिया जाए कि कौन से नंबर की साइट बनी है, अगर पूछ दिया जाए कौन से नंबर की साइट बनी है, तो याद रखना चौथे नंबर की साइट बनी है। यह गुजरात की चौथे लेकिन चालीसवें नंबर की देश में, लेकिन चालीसवें नंबर की देश में वर्ल्ड हेरिटेज साइट बनी है। इसी के साथ में चार की बात करते हैं तो चौथी बनी है गुजरात की। यहीं पे लिख लेना मेरे भाइयों, अगर आपसे चौथी के बाद अगर पूछ दिया जाए चालीस के बाद पूछा जाए उनतालीसवीं साइट का नाम बताइए, उनतालीसवीं साइट का नाम बताइए, तो लिख लेना यह देश में उनतालीसवीं बनी है, अपने भारत में उनतालीस बनी है, जिसका नाम है काकतीय, या कह सकते हो रामाप्पा टेम्पल। क्या कह सकते हो? रामाप्पा, याद रखना Ramappa temple, T E M P L E, Ramappa temple इसका नाम है। सर ये क्वेश्चन के आने के कितने आसार और क्यों है? ये इसलिए आसार है इस क्वेश्चन के क्योंकि जो चंपानेर पावागढ़ पुरातत्व उद्यान है यह गुजरात का पहला, याद रखना यह गुजरात का, यह आपके गुजरात का पहला गुजरात फर्स्ट हेरिटेज साइट थी, गुजरात फर्स्ट हेरिटेज साइट थी। इसको वर्ल्ड हेरिटेज यानी कि यूनेस्को में सर किस वर्ष शामिल किया गया था, तो क्या करोगे तो लिख लो 2004 में। कब शामिल किया गया था? 2004 में इसको शामिल किया गया था। अगर ये गुजरात की चौथी है, ये अभी तक जो आपने पढ़ा ये एमटीएस लेवल का क्वेश्चन था। अब धीरे धीरे आगे बढ़ो, अगर आप लोग SSC जीडी की तैयारी करते हो तो आपको दूसरा भी गुजरात का याद होना चाहिए, सेकंड भी याद होना चाहिए और आपको थर्ड भी याद होना चाहिए, और ये भी पता होना चाहिए इसको कब कब जोड़ा गया। तो दूसरा याद रखना रानी की बाव, दूसरा कौन सा है याद रखना, दूसरा है आपका रानी की, रानी की बाव। और सर इसको जोड़ा कब गया था तो याद रखना 2014 में। और बता दो किस नोट के ऊपर रानी की बाव छपी है, किस इंडियन रुपी किस नोट के पीछे रानी की बाव है, कमेंट करके बता दो। तीसरा है आपका अहमदाबाद, तीसरा कौन सा है? तीसरा हो गया आपका अहमदाबाद। और इसको किस वर्ष जोड़ा गया था? 2017 में इसको जोड़ दिया गया था। बस बता दो रानी की बाव किस भारतीय रुपए के पीछे छपी है, किस भारतीय, किस भारतीय रुपए के पीछे छपी है, कमेंट करके बता दो, क्योंकि हमने आपको चारों नोट पढ़ा दिए हैं जो नए अपडेट हुए हैं, जो नए अपडेट हुए हैं सर 100 रुपए के पीछे, तो याद रखना 100 रुपए के पीछे कौन सी है, तो आपकी रानी की बाव का चित्र अंकन है। कमेंट किसी की बहुत तेज आ रही थी, देखो स्कोर देख रहे हो, पचास और सौ किस नोट के पीछे लिखा है? वहां पर सौ है, कमेंट कर दो किसके पीछे है, सोच समझ के लिखा करो। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हमारा पांचवा, हम अंतर्राष्ट्रीय मातृ दिवस किस दिन मनाते हैं? When we celebrate the international mother language day. Question number पांच का आंसर वन लाइनर वाला यार, वन लाइनर वाला कमेंट आपके सामने है, फटाफट से बताइए क्वेश्चन का आंसर, फटाफट से बता दो क्वेश्चन का आंसर क्या होगा। सर SSC MTS में नेगेटिव मार्किंग होती है या नहीं? होती है यार। सर आपने ईमेल नहीं दिया और वीडियो भी कट कर दिया इसलिए मैंने डिसलाइक किया। सर आपने ईमेल नहीं दिया और वीडियो कट कर दिया मैं, इसलिए मैंने डिसलाइक किया। आ, ईमेल नहीं दिया मेरे भाई, कब नहीं दिया ईमेल? अभी तुरंत की तुरंत बात कैसे पूरी हो पाएगी यार मेरे भाई? और वीडियो कट कौन सा कर दिया? Vishal DCA dot E X A M P U R Vishal DCA dot exampur at the rate G M A I L dot C O M, ये मेरी मेल है, आप मेल कर सकते हो। और आप कह रहे हो सर वीडियो को कट कर दिया, कल वाली जो क्लास आपकी हो रही थी बेहतरीन क्लास चल रही थी, नेटवर्क का इशू हुआ। क्या हुआ? नेटवर्क का इशू हुआ। और हमने आपके जाते जाते कहा था कि सेशन जो चल रहा है हम किसी दूसरे स्टूडियो से क्लास ले रहे हैं, वहां पे नेटवर्क की प्रॉब्लम है, पूरी क्लास में नेटवर्क की प्रॉब्लम रही थी और ये दिक्कत आप, इसलिए आपको दिक्कत का सामना करना पड़ा। आप कह रहे हो सर आपने मेल नहीं दी, फिर भी हमने वीडियो में दो से तीन बार पहले मेल दे चुके थे। पहले खुद देखो उसके बाद कहो कि सर आपकी गलती थी या मेरी गलती थी, ठीक है। खैर कोई बात नहीं, एज you wish, आप जैसा करना चाहो। तो क्वेश्चन नंबर पांच का सीधा साधा सुथरा आंसर है इक्कीस फरवरी को हम लोग प्रत्येक वर्ष मातृभाषा दिवस के रूप में मनाते हैं, यूनेस्को द्वारा उन्नीस सौ निन्यानवे में। याद रखना यूनेस्को के द्वारा, याद रखना यूनेस्को के द्वारा उन्नीस सौ निन्यानवे में सर्वप्रथम इसको मनाया गया। और यह जो त्योहार है प्रॉपर तरीके से, यह जो बात है प्रॉपर तरीके से बांग्लादेश से स्टार्ट होती है, बांग्लादेश से इसको स्टार्ट किया जाता है। अगर भारत की बात की जाए तो भारत में स्टार्ट होता है वेस्ट बंगाल से। भारत में प्रॉपर तरीके से बात को दिल, दिल पे लिया जाता है वो बांग्लादेश, वेस्ट बंगाल में। वैसे प्रॉपर तरीके से बांग्लादेश से इसको स्टार्ट किया जाता है। एक लाइन में आप इसको याद रख सकते हो। सर इसका मतलब क्या होता है? याद रखना मातृभाषा का मतलब है मम्मी पापा की भाषा नहीं है यहाँ पर, याद रखना यहाँ पर इस भाषा का मतलब है किसी भी भाषा को, किसी भी राज्य की भाषा को संरक्षित रखना। याद रखना भाषा को, याद रखिएगा भाषा को संरक्षित रखने का काम, भाषा को संरक्षित करना ही इसका मुख्य उद्देश्य होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर हमारा छठवां, अंतरराष्ट्रीय हॉकी महासंघ का मुख्यालय कहां पर स्थित है? Where is the headquarter of International Hockey Federation situated? Hungary में है, मलेशिया में है, जर्मनी में है, या फिर आपके स्विट्जरलैंड में स्थित है, या फिर हमारे स्विट्जरलैंड में स्थित है। किसका मुख्यालय पूछा है? हॉकी महासंघ का मुख्यालय पूछा है, वो भी इंटरनेशनल हॉकी इंडिया नहीं पूछा, ये याद रखना। तो बताइए where is the headquarter, where is the headquarter? Bhagat पढ़ लो। हाँ मेरे भाई, पढ़, पढ़ने पे ज्यादा ध्यान दिया करो, लाइक डिसलाइक के पे जाओगे कोई मतलब नहीं रहता, क्योंकि एग्जाम में लाइक डिसलाइक कोई मायने नहीं रखते हैं। हम टीचर हैं, यहाँ पे आते हैं, मेहनत करके पढ़ा के जाते हैं, आप लोग लाइक डिसलाइक करते हो, लाइक करते हो अच्छा लगता है, डिसलाइक करते हो यही लगता है पता नहीं कौन सी गलती कर दी हो, बट आप उसके पीछे मत पड़ा करो, अपनी पढ़ाई पे फोकस करो, सिलेक्शन से मतलब रखो, मम्मी पापा का सपना पूरा करो, गर्व उनके आंखों में हो कि उनके लड़की या लड़के ने, उनके जो मतलब बच्चे हैं उन्होंने कुछ किया है अपने लिए, अपने देश के लिए। बहुत कुछ होता है लाइफ में, बहुत बड़ी लाइफ होती है, कुछ अच्छा करो और हमेशा खुश रहो। क्वेश्चन नंबर सात का आंसर दे दो फिर और खुश हो जाओ। याद रखना सात का आंसर होगा लोशाने स्विट्जरलैंड में स्थित है, लोशाने स्विट्जरलैंड में स्थित है। इसकी स्थापना 1924 ईस्वी में, इसकी स्थापना 1924 ईस्वी में। इसमें टोटल आपके जो मेंबर हैं, इसमें टोटल जो आपके मेंबर हैं एक सौ सैंतीस देश, कितने? एक सौ सैंतीस देश। अगर हम इसी की आपसे बात पूछते हैं हॉकी की, अगर हॉकी की बात पूछते हैं तो सबसे महत्वपूर्ण क्वेश्चन क्या याद रखोगे, यहां पर याद रखना कौन सी बात, यहां के सीईओ का नाम क्या है, थेरी वेल। यहां के जो आपके chief executive, chief executive officer हैं उनका नाम क्या है, T H E I R Y, Thierry W E I double L, Thierry Well. अगर यहाँ के प्रेसिडेंट के बारे में पूछ दें तो यहाँ के प्रेसिडेंट का नाम क्या है, जो अपने भारतीय हैं, नरेंद्र ध्रुव बत्रा। इनका नाम क्या है, तो याद रखना नरेंद्र, नरेंद्र ध्रुव बत्रा, नरेंद्र ध्रुव बत्रा इनका नाम है। अगर हम यहीं पे आपसे हॉकी इंडिया की बात करते हैं, यहीं पर हॉकी इंडिया की बात करते हैं तो क्या होगा, तो हॉकी इंडिया की स्थापना 2011 में, सॉरी 2009 में, सबसे पहले, सबसे पहले 2009 में अफलीमेशन जो होता है वो दोबारा नामकरण कब हुआ था, 2011 में। 2011 आपको याद रखना है। अगर इसी क्वेश्चन पूछते हैं इसका हेडक्वार्टर कहां पे है, तो याद रखना इसका हेडक्वार्टर हमारे दिल्ली में स्थित है। यहीं पर अगर हम आपसे इससे प्रेसिडेंट के बारे में पूछते हैं, हॉकी इंडिया के सर प्रेसिडेंट का नाम क्या है, ज्ञानेंद्र निगाम बोस। इनका नाम क्या है, ज्ञानेंद्र, ज्ञानेंद्र निगाम, ज्ञानेंद्र निगम बोस इनका नाम है, इनको आप लोग याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर हमारा सातवां, where is the headquarter of universal portal postal union UPU based? Universal postal union का मुख्यालय कहां पर स्थित है? यह सिर्फ एक नंबर का क्वेश्चन है, वो भी वन लाइनर, एक नंबर का क्वेश्चन है वन लाइनर, लेकिन सबसे बड़ा क्वेश्चन है, टॉप क्वेश्चंस में इसकी गिनती होगी, टॉप क्वेश्चन में, टॉप क्वेश्चन में इसकी गिनती होगी। और ये टॉपिक कहां का है पता है? यूपीएससी का टॉपिक है, यह यूपीएससी का टॉपिक है, लेकिन एग्जाम के लिए इतना महत्वपूर्ण है आप सोच नहीं सकते ये एग्जाम के लिए कितना महत्वपूर्ण है। क्यों महत्वपूर्ण है सर, इसके बारे में हम आपको बताएंगे। सिर्फ आपसे हमने हेडक्वार्टर पूछ दिया, क्यों? क्योंकि एमटीएस के लेवल पर, लेकिन आपको एमटीएस, SSC जीडी और हो सकता है हम आपको यह भी बता दें कि यूपीएससी में किस टाइप का क्वेश्चन ये पूछा जा सकता है। तो यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन का मुख्यालय कहां पर स्थित है? पोस्टल का मतलब आप जानते हो, भारत ने अभी हाल में अमेरिका के साथ में, याद रखना भारत ने अभी हाल में यूएसए के साथ में एमओयू मतलब मेमोरेंडम ऑफ अंडरस्टैंडिंग पे हस्ताक्षर किए डिजिटल पोस्टल सर्विस के लिए। किस पे हस्ताक्षर कर दिए? Digital postal, digital postal service के लिए, सर्विस के लिए समझौते ज्ञापन पे हस्ताक्षर किए थे। ये अलग क्वेश्चन है, इसको याद रखिएगा। लेकिन अगर यहां पर जाते हैं तो बर्न, और बर्न कहां पे है? यह भी हमारे स्विट्जरलैंड में स्थित है, यह भी हमारे स्विट्जरलैंड में स्थित है। अब बात करोगे सर ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन क्यों बनता है, पहले पूरी बात लिख लो। इसकी स्थापना अठारह सौ सत्तर, अठावन सौ, अठारह सौ चौहत्तर, इसकी स्थापना अठारह सौ चौहत्तर ईस्वी में। अगर इसके प्रेसिडेंट की बात करते हैं तो ये जापान के रहने वाले हैं। कहां के? जापान के रहने वाले हैं। नाम क्या है? मसाहिको मेटोकिक। मसाहिको, नाम याद रखना, मसाहिको मेटोकिक, मसाहिको मेटोकिक इनका नाम है, मेटोकिक इनका नाम है। यह जापान से बिलोंग करते हैं। अब बात आती है सर ये क्वेश्चन क्यों आया, तो याद रखना अगस्त 2021 के दिन, अगस्त 2021 महीने में हुआ क्या, जो आपका एक बैठक हुई, कौन सी? 27वीं बैठक अबिदजान देश में। आज 27वीं बैठक याद रखना, 27वीं एक प्रकार की समिट यानी कि एक प्रकार की बैठक का आयोजन, बैठक का आयोजन अबिदजान में किया गया। एक शहर का नाम है अबिदजान, अबिदजान एक शहर का नाम है। और बैठक के दौरान, और याद रखना बैठक के दौरान भारत को सदस्यता सौंप दी गई। याद रखना भारत को, भारत को सदस्यता, भारत को सदस्यता सौंप दी गई है।
सौंप दी गई है। याद रखना, सौंप दी गई मतलब क्वेश्चन बन गया SSC जीडी और यूपीएसआई का। लेकिन अगर आप यूपीएससी की लेवल की तैयारी करते हो तब यहां से सबसे बड़ा टॉपिक निकलता है कि हाल में, अभी हाल में टॉपिक अदर बनते हैं, हाल फाल नहीं रखता। वहां पे चार बड़े बड़े ऑप्शन दिए जाते हैं। भारत के ऊपर इस समझौते ज्ञापन पे हस्ताक्षर करके क्या प्रभाव पड़ने वाला है, भारत की जीडीपी क्या आगे बढ़ेगी, पोस्टल सर्विस से भारत को क्या नुकसान क्या फायदा होगा, भारत के पड़ोसी देशों पर इसका क्या प्रभाव पड़ेगा, इस पे व्याख्या कीजिए, इसका वर्णन कीजिए। कुछ इस प्रकार के बड़े बड़े क्वेश्चन पूछ दिए जाते हैं। यहां पे सबसे बड़ा क्वेश्चन बनेगा, सर ये अबिदजान कहां पर है, आपसे हेडक्वार्टर या राजधानी या इस देश की करेंसी पूछेगा ही पूछेगा, आपने इस देश का नाम भी नहीं सुना होगा। नेक्स्ट इमेज आपके सामने है, देश आपका आपके सामने एक अफ्रीकन कंट्री, याद रखना। अगर आप अबिदजान की बात करते हैं, अबिदजान जो हमने आपको नोट कराया था, लिखते तो आपको समझ में नहीं आया आता होता। देश आपका कुछ इस प्रकार से, कुछ इस प्रकार की सिटी है, कुछ इस प्रकार से मैप में आप इसको देख सकते हो, डीपली आपके नजर में है। इसी के साथ में सिटी इन कोटे डी लेवरे, ये इस देश का नाम है, सुना नहीं होगा, हमने नहीं सुना था, आपने क्या सुना होगा। इसी के साथ याद रखना, यह अबिदजान किसी की कैपिटल नहीं है, यह एक छोटा सा शहर है, यह एक आपका छोटा सा शहर है जहां पर सैंतालीसवीं समिट का शुभारंभ किया गया था, भारत भी पहुंचा था। भारत को सिर्फ और सिर्फ यहां पर सदस्यता दे दी गई है। यहां पर इलेक्शन हुए थे, 137 वोटों के साथ भारत टॉप पर आया है और सदस्यता अपने भारत को दे दी गई है। तो सर इस देश की राजधानी का नाम क्या है, आप कह रहे हो कि पूछ सकता है, तो देश का नाम लिखना कोटे डी लेवरे देश का नाम है। इस देश के कैपिटल आपके सामने है यामोउस्रुको, यहां की कैपिटल का नाम है, याद रखना राजधानी आपके सामने है। अगर करेंसी की बात करते हैं तो फ्रैंक यहां की करेंसी है, फ्रैंक यहां की करेंसी है। प्रेसिडेंट का नाम है आपके सामने अशालने ओबरेट्रा यहां के प्रेसिडेंट हैं। सब कुछ आपके सामने लिखा हुआ है, एक भी पॉइंट ऐसा नहीं है जो आपके सामने होना, सब कुछ आपके सामने है, बस क्वेश्चन को छोड़ना मत, चाहे जैसा एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए, तैयारी करवाने और याद करवाने की मेरी गारंटी है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका आठवां, केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय हवाई अड्डा किस राज्य में स्थित है और क्यों याद रखें भाई, क्यों याद रखें, सीधी सी बात है, अच्छी बात है, क्यों याद रखें, अच्छा क्वेश्चन है। यस सर, ठीक है। रीजनिंग की क्लास, रीजनिंग क्लास चल तो रही है, बहुत हर्द है, हर्द है, हार्ड है। शेखर कुमार जी आपको लगता है बहुत हार्ड है, आपने कभी मुझसे बात नहीं की है ना फोन पे, इसलिए आपको हार्ड लग रहा है। एक बार करना कभी बात, ऑटोमेटिक दुनिया की हर चीज सरल ना लगने लग जाए तो बात कीजिएगा। कौन सी कंट्री सर निकल गई?
निकल कर निकल गई। अब जब आपकी शादी होगी तो हम लोग वहीं पर पार्टी करने जाएंगे, तब उस कंट्री का नाम दोबारा आएगा। तो केम्पेगौड़ा अंतरराष्ट्रीय अड्डा हवाई अड्डा कहां पर स्थित है? ठीक है, आंसर सबका आ रहा है कर्नाटक। अभी तक आपने इतना ही पढ़ा था, हो सकता है आगे इतना ही पढ़ते, हम नहीं होते कोई और यहाँ पे होता, बस इतना लगा के आगे निकल जाता। करंट अफेयर का क्वेश्चन लिख लो, करंट अफेयर का क्वेश्चन लिखना है। इसी केम्पेगौड़ा हवाई रे, रेलवे स्टेशन को क्या यार एयरपोर्ट को क्या मिला है? तो याद रखना नेट एनर्जी स्टेटस 2020 से सम्मानित किया गया। नेट एनर्जी कॉपी में लिख लेना, net energy status, net energy status 2020 के लिए किसको चुना गया? केम्पेगौड़ा को। यह करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है, यह करंट अफेयर्स का क्वेश्चन है। दूसरा क्वेश्चन करंट अफेयर का यह बनता है, इसी को याद रखना, यही वो है जिसने भारत की पहली India's first, India's first cargo terminal, India's first याद रखना कार्गो टर्मिनल, कार्गो टर्मिनल का शुभारंभ किया। डेडिकेटेड याद रखना प्रॉपर तरीके से, डेडिकेटेड की हिंदी क्या होती है? प्रॉपर तरीके से। तो डेडिकेटेड कार्गो टर्मिनल का शुभारंभ करने वाला भारत का एकमात्र एयरपोर्ट स्टेशन कौन सा है? केम्पेगौड़ा एयरपोर्ट। और यहीं से एक छोटी सी प्यारी सी चीज याद रखना, रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड 2021 किस को दिया गया? Role of excellence, role of excellence जो है, एक्सीलेंस जो अवार्ड है यह किसको दिया गया वर्ष 2021 का? जिसने इस क्वेश्चन को बता दिया किंग ऑफ स्टूडेंट, आज का king of student, king of student आज का बता दो क्वेश्चन का answer, king of student for today, net energy status, ठीक है सही, thank you JP Singh ji मेरे भाई, पढ़ लो है ना, पढ़ लो भाई मेरे। कार्गो टर्मिनल डेडिकेटेड, ठीक है, ठीक है, बी आंसर हो गया, बी सही है, इसका आंसर दे दो, आगे बढ़ते हैं यार। रोल ऑफ एक्सीलेंस अवार्ड किस को दिया गया? अगर नहीं पता है और अगर पोस्टमार्टम करना चाहते हो, कोचीन लिख लेना, कोचीन एयरपोर्ट को, कोचीन एयर एयरपोर्ट को। यह कहां पर है? यह आपके केरल पे है। और अगर आप लोग एक साल की करंट अफेयर पढ़ना चाहते हो, वन ईयर सीए, किसकी? इसी केरल की, केरल, झारखंड, इंडोनेशिया, ये कल के टॉपिक है, तीन अभी हमने बता दिए, सात और टॉपिक हैं, सारे खत्म, जनजातियां खत्म, पता नहीं क्या क्या खत्म यार, क्या क्या बता दें। कल सुबह पांच बजे, ये कल का टॉपिक है, केरल कल आया है, कल उड़ेगा। नंबर नौ, निम्नलिखित में से किस पौधे में आप, चलिए भैया बायोलॉजी चालू हो गई है, हिस्ट्री अपडेट खत्म। निम्नलिखित में से किस पौधे में आप लेग हीमोग्लोबिन पा सकते हो? बताइए किस पौधे में लेग हीमोग्लोबिन पाया जाता है? या तो हमारे गेहूं हो गए, हमारा पोटैटो जानते हो पोटैटो, आपका ब्रिंजल यानी कि बैगन, या फिर हमारा सोयाबीन। तो बताइए क्वेश्चन का आंसर निम्न में से किस पौधे में, बायोलॉजी तो पढ़ी होगी ना, बायोलॉजी तो नोट्स बना रखे होंगे, तो बताइए क्वेश्चन का आंसर वीट, गेहूं, पोटैटो, ब्रिंजल या फिर आपका सोयाबीन, निम्न में से किसमें ले हीमोग्लोबिन आप लोग पा सकते हो? वन लाइनर में इस क्वेश्चन को उड़ा दो, वन लाइनर में। ओके सर बफरिंग हो रही है, बफरिंग अगर हो रही है थोड़ा मुस्कुराइए और बफरिंग से कह दो कि मुझे पढ़ लेने दो, बफरिंग दूर हो जाएगी, ठीक है, लेकिन एक्सक्यूज मत दिया करो, ठीक है, एक्सक्यूज मत दिया करो। क्वेश्चन का आंसर नौ नंबर में सोयाबीन, जिसका आंसर सोयाबीन एकदम करेक्ट आंसर है। और कुछ याद नहीं रखना, लाल कलर का कुछ इस प्रकार का आपका ले आपका हीमोग्लोबिन इसमें आप पा सकते हो, जो आपके ऑक्सीजन में सबसे ज्यादा, याद रखना जो आपकी ऑक्सीजन होती है सबसे ज्यादा देने योग्य ये पदार्थ बनता है आपके सोयाबीन के अंदर। क्वेश्चन नंबर आपका दस, मानव शरीर का कौन सा अंग ग्लाइकोजन का भंडारण करता है? वन लाइनर में क्वेश्चन आपका है, मानव शरीर का कौन सा ऐसा अंग है जो ह्यूमन बॉडी होती है, इसमें कौन सा आपका अंग होता है, चाहे नाक, कान, मुंह, कौन सा ऐसा अंग होता है जहां पर ग्लाइकोजन का भंडारण होता है? Which part of human body store glycogen? Liver में, स्किन में, स्टीन में या फिर आपके पेनर्सिया में। तो क्वेश्चन नंबर दस का आंसर क्या होगा? सर मेरा नाम श्याम भगत जी की शादी है, सभी लोग इनको दावत पे, सभी लोग इनके घर दावत पे जाएंगे। तो क्वेश्चन नंबर दस का आंसर क्या होगा? लीवर। याद रखना लीवर यानी कि यकृत में, लीवर यानी कि जो आपका यकृत होता है यहां पर ग्लाइकोजन का भंडारण होता है। इमेज आपको मिल जाएगी, पूरी बायोलॉजी घर पे बैठ के पढ़ लेना, पूरा संचारण आपको समझ में आ जाएगा कहां पे क्या होता है। बस अभी हमने बता रहे थे वो ग्लाइकोजन के बारे में बताया, याद रखना यह यकृत में पाया जाता है, यकृत में पाया जाता है। क्वेश्चन नंबर दस, निम्नलिखित में से किस प्रकाश में रेटिना के सामने प्रतिबिंब फोकस उत्पन्न होता है? बताइए, के सामने प्रतिबिंब जो होता है वो फोकस पर उत्पन्न होता है, तो आपके प्रियस्पिया पे, मायोपिया पे, हाइपरपिया पे, हाइपरट्रोपिया पे। तो in which of the following light produce image focus in front of the retina, retina पर बनता है जाकर। तो क्वेश्चन का आंसर आपका मायोपिया आंसर हो जाएगा। कहां पर बनता है? मायोपिया पर क्या बनता है? फोकस उत्पन्न होता है। इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इसको आप लोग लिख लीजिए। कुछ इस प्रकार का जो रेटिना है वो थोड़ा सा पीछे चला जाता है, उसके बाद आपको दिखाई देना बंद हो जाता है, जो आपने अवतल उत्तल लेंस, नेत्र जो आप दृष्टि दोष पढ़ते हो, 25 सेंटीमीटर आगे पीछे का मामला, ये कब हम लोग पढ़ते हैं? ट्वेल्थ क्लास में आपने पढ़ा होगा, ट्वेल्थ क्लास में। और ये ऐसा टॉपिक होता है जो आप लोग कभी नहीं भूल सकते, हमेशा याद रहता है। लेकिन फिर भी हम इसके क्वेश्चन इसलिए पूछ देते हैं कि आपको याद है या नहीं है। बारह, निम्नलिखित में से कौन सा तापमान पैमाना परम शून्य ताप परम शून्य पर आधारित है? ये क्वेश्चन आपका फिजिक्स का आ गया। तो बताइए which among the following temperature scale is based upon absolute zero, Celsius, Kelvin, Rankine या फिर आपका फ़ारेनहाइट। निम्न में से ऐसा कौन सा ऐसा कौन सा पैमाना है जिसका परम शून्य, जो हमेशा परम शून्य पर आधारित रहता है, परम शून्य पर आधारित रहता है? अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। प्रवेश कुमार जी मेरे भाई, इतने ज्यादा कॉपी पेस्ट मत किया करो। सर समझ में नहीं आ रहा है। मनीषा जी, इसमें समझने वाली कोई बात ही नहीं थी, ये तो वन लाइनर क्वेश्चन था, ये तो वन लाइनर क्वेश्चन था, कोई समझने वाली बात नहीं थी। ये आपने अगर केमिस्ट्री फिजिक्स पढ़ी होगी तो आपको 100% क्वेश्चन आ रहे होंगे। बट अब मुद्दे की बात पे आ जाओ, ठीक है। आंसर बी आ रहा है केल्विन, बिल्कुल केल्विन एकदम करेक्ट आंसर है। बस मोस्ट इंपॉर्टेंट थिंग एक इमेज पर खत्म करना, क्या केल्विन का जो ताप होता है ये जीरो तो होता है, आप सभी लोग जानते हो, लेकिन यही ताप अगर सेल्सियस में पूछ दिया जाए, जो SSC MTS में सबसे ज्यादा पूछा जाता है, आपकी पूर्णिमा मैम ने भी आपको पता, पढ़ाया होगा, माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह, याद रखना माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह आपने पता नहीं कितनी बार पढ़ा होगा। अगर यही तापमान आपसे फ़ारेनहाइट में पूछ लिया जाए तो माइनस चार सौ उनसठ, माइनस आपका चार सौ उनसठ दशमलव सड़सठ डिग्री, किसमें यह पूछा जाता है? ये आपके फ़ारेनहाइट में। सेल्सियस में माइनस दो सौ तिहत्तर दशमलव पंद्रह, और अगर एब्सोल्यूट जीरो पे जीरो है या केल्विन में क्या होता है, इसका तापमान एकदम आपका जीरो होता है। किसका? तो केल्विन को हमेशा आप लोग याद रखिएगा, केल्विन में जीरो, सेल्सियस में माइनस दो सौ दस तिहत्तर दशमलव पंद्रह और फ़ारेनहाइट में आपका चार सौ उनसठ दशमलव सड़सठ। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर आपका तेरह, क्वेश्चन नंबर हमारा तेरह, एक्सरे क्रिस्टलोग्राफी मुख्य रूप से विद्युत चुंबकीय विकिरण के निम्नलिखित गुणों में से किसका उपयोग करती है? आप लोग एक्सरे करवाते हो, आपने किसी का पेट देखा होगा, किसी की आंखें देखी होंगी, किसी की हड्डी टूट जाती है। ये जितने ये लोग प्रोग्राम करते हैं ना, ये मोटरसाइकिल वाले रोड पे निकलते हैं, लड़कियों को देख लिया तो एकदम इनका आगे वाला टायर ऊपर हो जाता है, हो जाता है ना, पीछे वाली ब्रेक लग जाती है, पीछे वाला टायर ऊपर हो जाता है और थोड़ी देर बाद ये खुद खुद ऊपर हो जाते हैं। किसी की टांग मुंह में निकल आती है, किसी का हाथ इधर से उखड़ के इधर लग जाता है, होता है ना। फिर इनको अस्पताल में ले जाया जाता है, जो नाम दिया जाता है खोपचे का, वहां पर हाथ पैर काट के हाथ में दे दिए जाते हैं। फिर इनकी गांव वाले कहते हैं इनकी आस की उतर गई। यही क्वेश्चन पढ़े है ना, तो वैसा यही क्वेश्चन है। फिर आपका होता है एक्सरे, तो बताइए एक्सरे आधारित किस पर है? प्रतिबिंब, विवर्तन, अपवर्तन या हस्तक्षेप पे?
मतलब, मतलब ये है कि जो एक्सरे में क्रिस्टलोग्राफी मुख्य रूप से विद्युत चुंबकीय जो विकिरण की तरंगें होती हैं या विकिरण के निम्नलिखित गुणों में से किसका उपयोग करती हैं? तो किसका उपयोग करती है? रिफ्लेक्शन का, या तो रिफ्लेक्शन का, या विवर्तन का, या अपवर्तन का, या हस्तक्षेप का, किसका उपयोग किया जाता है? क्वेश्चन नंबर तेरह का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर तेरह का तो याद रखना विवर्तन का। किसका उपयोग किया जाता है? विवर्तन का प्रयोग किया जाता है। विवर्तन का प्रयोग कौन करता है? एक्सरे किरणें करती हैं। क्वेश्चन नंबर चौदह, भारत में आमों को पकाने के लिए सबसे अधिक इस्तेमाल किए जाने वाला रसायन निम्नलिखित में से कौन सा है? अब ये मेरी करंट अफेयर आ गई है, करंट अपडेट पॉलिटी हिस्ट्री अब आपकी आ गई है पच्चीस तक, चौदह से लेके पच्चीस तक मेरा मामला चालू, बीस मिनट यानी कि पंद्रह मिनट आपके पास है और क्वेश्चन टोटल आपके दस बचे हैं। थोड़ा स्पीड से लो, मजा आने वाला है अब क्वेश्चंस में। Which of the following is the most commonly used chemical for ripening of, ripening of mangoes in India? आप लोग क्या करते हो? आम खाते हो। क्या करते हो? आम खाते हो। आम जो पके नहीं होते हैं इनको पकाया जाता है। किससे पकाया जाता है? वही तो पूछा है, किससे पकाया जाता है? किस किस के घर में है आम? किस किस के घर में आम के पौधे हैं और वो आप, आप लोग बड़ी बुरी तरीके से क्या खाते हो? आम खाते हो। तो बताइए जो आम खाते हो उनको पता होगा कि किस चीज से आमों को पकाया जाता है अपने भारत के अंदर। क्वेश्चन नंबर चौदह का आंसर कैल्शियम कार्बाइड, सबका आंसर आ रहा है। तो एक बार सभी लोग क्वेश्चन का आंसर लगा लीजिए। कैल्शियम कार्बाइड जो होता है वो क्या करता है? आमों को पका देता है। जिसको भी आम चाहिए वो आम के लिए फटाफट से शादी कर लोगे तो शादी में लगन होती है, वहां पर आम जाते हैं तो मिलेंगे, अदरवाइज नहीं मिलेंगे, और शादी के लिए पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। तो नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस गुप्त शासक ने शंकरादित्य के रूप में की थी? तो स्कंदन गुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम या कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा। नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना किस गुप्त के द्वारा शंकरादित्य के रूप में की थी? बताइए। छोटा सा क्वेश्चन यार, वन लाइनर का। हिस्ट्री आपने बहुत अच्छी तरीके से पढ़ी होगी, हिस्ट्री आपने बड़ी अच्छी तरीके से पढ़ी होगी, है ना। और मेरा काम है अपडेट देना आपको। नालंदा कहां पे? बिहार का, और बिहार का पूरा अपडेट आपके सामने था। अभी दो तीन दिन पहले हमने आपका बिहार निपटाया है और शायद है कि आज भी बिहार आया होगा। कल सुबह पांच बजे क्लास में पूरा बिहार खत्म होगा एक साल की करंट अफेयर को लेके। तो बताइए स्कंदन गुप्त, समुद्रगुप्त, चंद्रगुप्त प्रथम या कुमार गुप्त प्रथम के द्वारा? तो क्वेश्चन नंबर पंद्रह का आंसर बड़ी आसानी से लगा दोगे, कुमार गुप्त के द्वारा। कुमार गुप्त के द्वारा नालंदा विश्वविद्यालय की स्थापना शंकरादित्य, शंकरादित्य के रूप में की गई थी। क्वेश्चन नंबर हमारा सोलह, राजा हर्षवर्धन के पिता कौन थे? राजा हर्षवर्धन के पिता कौन थे? जयवर्धन, महावर्धन, भास्करवर्धन या प्रभाकरन वर्धन? और याद रखना हर राजा हर्षवर्धन जो थे इनकी एक बहन भी थी, मतलब टोटल कितने लोग थे? तीन लोग थे, राज्यवर्धन और हर्षवर्धन। याद रखना टोटल कितने थे? राज्यवर्धन, राज्यवर्धन और आपके हर्षवर्धन, ये तो दो पुत्र थे, एक आपके हो गए हर्षवर्धन, एक आपके हो गए हर्षवर्धन, ये दोनों के दोनों क्या थे? पुत्र थे। अगर हम आपसे कहते हैं पुत्री के बारे में पूछते तो राजश्री इनकी पुत्री का नाम था। पुत्री का नाम क्या था? राजश्री पुत्री का नाम था। बस इतना बता दो कि ये किसके थे, नाम क्या था उनका। क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर बड़े कायदे में, तो याद रखना प्रभाकरन। नाम क्या था? प्रभाकर वर्धन इनका नाम था। डी आंसर आ रहा है, ठीक है, प्रभाकरन वर्धन इनका नाम था। किस ईसा पूर्वी से? तो 580, 580 से 605 ईसा पूर्व, 605 ईसा पूर्व तक आपको रट्टा मार के याद रखना है। क्वेश्चन नंबर हमारा 17 है, भारत में सोने के सिक्के जारी करने वाला कुषाण वंश का पहला शासक कौन था? ये भाई मेरी हिस्ट्री है जो आपने अच्छी तरीके से पढ़ी होगी। अगर हमने हिस्ट्री पढ़ाई होती तो हमको लिंक दे देते कि ये हिस्ट्री इस लिंक से पढ़ो तो बेटर रहेगा, क्योंकि हिस्ट्री हो चाहे पॉलिटी चाहे ज्योग्राफी हो चाहे कोई सब्जेक्ट हो, अपडेट के साथ याद करो, याद करने की जरूरत नहीं पड़ेगी, समझने की जरूरत पड़ेगी। क्यों विनर विनर कहलाता है? इसीलिए तो कहलाता है। इतिहास, इतिहास रचने वाले कैसे रच देते हैं? होते तो हम लोग जैसे ही है ना, क्योंकि उनके पास मेथड होता है और हम लोगों के पास भी है, लेकिन आप लोग यूज नहीं करते। 16-17 का आंसर कनिष्क, वासुदेव, विमा कडफिसेस या कुजलो कडफिसेस के द्वारा। क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर क्या होगा? क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर क्या होगा? कॉपी में बड़े आराम से क्वेश्चन नंबर 17 का आंसर लिख लेना, नाम होगा विमा कडफिसेस के द्वारा। क्वेश्चन कहां से लिखना? सोने के सिक्के क्या किए थे जारी करवाने का पहला श्रेय जाता है इसी को, विमा कडफिसेस के द्वारा। और भी क्वेश्चन इसके अकॉर्डिंग है, लेकिन स्टार्टिंग इसी के द्वारा। नंबर 18, सिंधी भाषा को हमारे संविधान की 8वीं अनुसूची में किस वर्ष राजभाषाओं की सूची में शामिल किया था? हमने आपको पूरा का पूरी 8वीं अनुसूची के बारे में 22 की 22 की भाषाओं में पूरा का पूरा तहे दिल से वर्णन करवा चुके हैं। सर आपने ये वर्णन क्यों करवाया? आप तो एक करंट अफेयर के टीचर हैं, आप यही तो कहोगे सर आप तो सिर्फ करंट अफेयर पढ़ाते हो, तो आपने पॉलिटी में पूरा का पूरा ये कैसे पढ़ा दिया, प्रूफ कीजिए। याद रखना जब भी करंट अफेयर में चाहे आपकी पॉलिटी हो, चाहे आपकी हिस्ट्री हो, चाहे आपकी हिस्ट्री हो, चाहे आपका कोई भी सब्जेक्ट हो, यानी कि ऑल सब्जेक्ट, अगर क्वेश्चन किसी भी सब्जेक्ट का आता है तो हम आपको पोस्टमार्टम नाम देके पूरा सब्जेक्ट में अंदर से घुसकर उस टॉपिक को खत्म कर देते हैं जो मेरा करंट अफेयर का तथ्य कहता है। और इसी को कहा जाता है, इसी को कहा जाता है अपडेट, इसी को कहा जाता है अपडेट। और ये हम नहीं कहते, ये आपका टीसीएस कहता है। सर टीसीएस कौन है? जो आपके एग्जाम को कंडक्ट नहीं कराता, लेकिन जो एग्जाम होते हैं इनका सिलेबस कहां से बनता है? यहीं से बनता है। और सिलेबस में कहा गया है कि अपडेट आएगा तो अपडेट आएगा, I declare it. ये हम आपसे कह रहे हैं, ट्रस्ट रखो, विश्वास रखो, ट्रस्ट और विश्वास दोनों रखना। हम वो नहीं जो स्क्रीनशॉट काट के आपके सामने लगाएं, हम वो हैं जिसके स्टूडेंट कमेंट में चिल्लाएं कि सर मेरा सिलेक्शन हो गया, मेरा सिलेक्शन हो गया, आपके 100% क्वेश्चन फंसे हैं। बस फर्क है मुझ में और उनमें इतना कि सिंगल क्वेश्चन फंस जाता है तो स्क्रीनशॉट आपके सामने होता है, मेरे हजारों क्वेश्चन फंसते हैं, स्क्रीनशॉट क्या हम खुद भी सामने नहीं आते, क्योंकि मुझे पता है जिसको शिखर तक पहुंचना था वो पहुंच चुका है। अठारह का आंसर क्या होगा? तो क्वेश्चन नंबर 18 का आंसर आराम से याद रखना, क्या रखोगे? उन्नीस सौ सड़सठ। उन्नीस सौ सड़सठ आपका एकदम करेक्ट आंसर हो जाएगा। उन्नीस सौ सड़सठ में सिंध भाषा को जोड़ा गया। एक लाइन में पूरा का पूरा मेथड खत्म कर दो, 22 की बाईस से भाषाओं का एक बार में पूरे की पूरी आठवीं अनुसूची, 22 की बाईसों भाषा आपकी खत्म, और महत्वपूर्ण भाषा आपसे सिर्फ एक पूछी जाएगी। अब की बार सर कौन सी पूछी जाएगी? निशान याद रखना, बोडोलैंड, डोंगरी, उर्दू, कश्मीरी कहां गई, असमीज, गुजरात, ठीक है, मणिपुर, कोंकणी, नेपाल, पंजाबी, सिंध, तेलुगु। सिंध आपकी ये जो अभी हमने आपसे पूछी है। नेक्स्ट है तेलुगु, संथाली, मैथिली, बंगाली, हिंदी, कश्मीरी। आपकी कश्मीरी हो गई, मलयालमी, मराठी, उड़िया, संस्कृत, तमिल। पांच भाषाओं में एक आपकी हो गई हिंदी, एक आपकी हो गई हिंदी, और इंग्लिश कहां पे है? इंग्लिश, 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 इस इंग्लिश इसमें ऐड नहीं है, लेकिन 22 भाषाओं में इंग्लिश ऐड नहीं है, याद रखना। भारत की 22 भाषाओं में, लेकिन इन पांच भाषाओं में तीन आपकी ये रही, और कश्मीरी तीन छोड़ो, बोर्ड में छोड़ के डोंगरी, उर्दू, कर्नाटक, हिंदी और कश्मीरी हिंदी में पांच भाषाओं में पत्र परिवर्तन जम्मू कश्मीर ने लॉन्च किया है। और बोडोलैंड असम का याद रखना रट्टा मार के। और बोडोलैंड को कब जोड़ा गया था तो याद रखना आपकी कौन कौन सी भाषा हो गई है, एक संथाली भाषा है, एक मैथिली मैथिली भाषा है, एक बोडो है, एक डोंगरी है। इसको 2003 में बानवे संविधान संशोधन के तहत जोड़ दिया गया संविधान में। सिंधी हमने आपसे अभी पूछी थी, उन्नीस सौ सड़सठ में इक्कीसवां संविधान संशोधन हुआ था, उसमें इसको जोड़ दिया गया था। तब भाषाओं की संख्या अठारह चौदह शायद हो गई थी, और अब टोटल भाषाओं की संख्या टोटल कितनी हो गई है, बाईस। अब आपके भारत में इनकी संख्या हो गई है, आप इसको याद रखना। I know this 22 languages. Shekhar Kumar ji, खैर आप कुछ कहेंगे नहीं हम, आप लोग पता है कुछ और समझ जाओगे अगर हमने पूरा पूरी बात बता दी तो। निम्नलिखित में से किस संशोधन द्वारा सिक्स छह से चौदह वर्ष की आयु के सभी बच्चों के लिए निःशुल्क और अनिवार्य शिक्षा को मौलिक अधिकार बनाया दिया गया था? बताइए, निम्नलिखित में से ऐसी कौन सी किस संविधान संशोधन के द्वारा एक छह से चौदह वर्ष तक के बच्चों से आप क्या नहीं कर सक, करा सकते हो, काम नहीं करा सकते, वो उनका मौलिक अधिकार है। तो बताइए किस संविधान संशोधन के तहत, क्वेश्चन नंबर 19 का आंसर याद रखना, छियासीवा संविधान संशोधन 2002 के तहत ऐसा किया गया है। कॉपी में इसको नोट कर लीजिएगा, 2002 में ऐसा कर दिया गया था। क्लियर हो गया सर? आर्टिकल कौन सा है? और एक आर्टिकल जोड़ दिया गया, एक आर्टिकल जोड़ दिया गया आर्टिकल 21 ए। आर्टिकल 21 ए इसी से संबंधित है, याद रखिएगा। क्वेश्चन नंबर आपका बीसवां, निम्नलिखित में से कौन सा अधिनियम लंदन में रहने वाले एक उच्चायुक्त के लिए प्रदान करता है जो ग्रेट ब्रिटेन में भारत का प्रतिनिधित्व करता है? बताइए, एक दूसरे के देश में राजदूत का ड्रामा जो भारत और ब्रिटेन के साथ हुआ था, तो बताइए कौन सा संविधान संशोधन इसको इजाजत देता है, कौन सा अधिनियम इसको इजाजत देता है? Government of India act one eighty fifty eight, one ninety zero nine, one ninety ninety या फिर वन नाइनटी थर्टी फाइव। Question number बीस का आंसर तो याद रखना उन्नीस सौ, उन्नीस सौ, उन्नीस सौ सी है। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1990, मतलब उन्नीस सौ उन्नीस क्या इजाजत देता है? एक उच्चायुक्त की। तो भारत के उच्चायुक्त भारत, ब्रिटेन के उच्चायुक्त भारत में कौन है? एलेक्स एलिस इनका नाम है, नाम याद रखना, अभी बने हैं एलेक्स एलिस, एलेक्स एलिस इनका नाम है। क्लियर है? टाइम आपका सिर्फ पांच मिनट है, पचपन क्लास ओवर होगी, तो फटाफट से सिर्फ पांच क्वेश्चन आपके और बचे हैं। क्वेश्चन नंबर आपका इक्कीस है, किस बैंक ने Bangalore smart city efficient power distribution के नवाचार के लिए ऋण समझौते पर हस्ताक्षर किए? मतलब लास्ट में हम आपको पांच क्वेश्चंस CRENT AFFAIRS जरूर कराते हैं, पांच पांच करके सारे सब्जेक्ट के। तो बताइए smart energy efficient power distribution के नवाचार के लिए किस बैंक ने बेंगलोर को क्या दिया है, पैसा दिया है? तो एशियन डेवलपमेंट बैंक के द्वारा ऐसा किया गया। और सबसे बड़ा क्वेश्चन क्यों किया गया? भारत का पहला एआई पार्क का शुभारंभ कहां किया गया? इसी बेंगलोर में किया गया। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पार्क का शुभारंभ आपके कर्नाटक के बेंगलोर में किया गया है और एडीबी ने इसको पैसा दिया है। क्वेश्चन नंबर बाईस, हाल ही में किस राज्य के द्वारा दक्षिण भारतीय भाषा व संस्कृति को बढ़ावा देने के लिए एक अकादमी का शुभारंभ किया है? दक्षिण भाषाई जो राज्य है उनकी भाषा, संस्कृति इत्यादि को बढ़ावा देने के लिए किस राज्य में अभी हाल में एक अकादमी का शुभारंभ किया गया जिसको तमिल अकादमी के रूप में जाना जाता है, जिसको तमिल अकादमी के रूप में जाना जाता है? तो याद रखिएगा दिल्ली में इसका शुभारंभ किया गया है। क्वेश्चन नंबर तेईस, डॉक्टर हर्षवर्धन द्वारा किस शहर में महामारी संबंधी तैयारी के लिए पहले नेटवर्क हब का शुभारंभ किया गया? तो याद रखना हरियाणा में। इसका शुभारंभ कहां किया गया? हरियाणा के फरीदाबाद में। हरियाणा के फरीदाबाद में दुनिया का आठवां, आठवां बनेगा देश का, ठीक है, देश का नहीं दुनिया का आठवां अपने भारत में, पहला फ्रांस में बना था और पहले भारत का पहला फरीदाबाद मतलब हरियाणा में इसका शुभारंभ किया गया है। थोड़ा जल्दी कर जाओ क्योंकि टाइम ओवर हो चुका है।
नंबर 24, निम्न में से किस राज्य द्वारा युवाओं को आत्मनिर्भर बनाने के लिए लॉन्च पैड स्कीम का शुभारंभ किया गया था? मध्य प्रदेश सरकार के द्वारा लॉन्च पैड स्कीम का शुभारंभ किया गया था। अभी 2021 में लॉन्च पैड योजना, योजना किस राज्य की है? तो मध्य प्रदेश की है लॉन्च पैड स्कीम। अंतिम क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 25, हाल ही में पोंग बांग अभ्यारण्य प्रवासी पक्षियों की मौत के लिए दर्ज किया गया था, यह किस राज्य में स्थित है? सर प्रवासी पक्षी मरे क्यों? बर्ड फ्लू के कारण। याद रखना बर्ड फ्लू के कारण ये बीमारी है पक्षियों वाली, इसके कारण ये पक्षी मरे थे। इसके वायरस का नाम क्या है? N five H one, H five, H five N one, H five N one इसके वायरस का नाम है। इस वायरस से, बर्ड फ्लू से काफी सारे आपके पक्षी मरे थे। कहां पे मरे थे? पोंग बांग अभ्यारण्य में मरे थे। और बर्ड फ्लू के लिए राज्य आपदा घोषित कर दी थी केरल के द्वारा। और एक महामारी हब का शुभारंभ दिल्ली में करवा दिया गया था। कहां पर? महामारी हब का शुभारंभ दिल्ली में करवा दिया गया था। ये सारे के सारे पॉइंट आपको नोट करने हैं। 25 क्वेश्चन हो गए हैं आपके। पीडीएफ अगर ना मिले, V I S H E L Vishal D C A dot E X A M P U R at the rate G M A I L dot C O M, Gmail पे आप मैसेज करते हो, कर सकते हो अगर बाई चांस पीडीएफ ना मिले या किसी भी अन्य क्वेरी के लिए कोई भी क्वेश्चन, चाहे किसी भी सब्जेक्ट का हो, मेरा ही करंट अफेयर्स नहीं, किसी भी सब्जेक्ट का कोई क्वेश्चन हो, संस्कृत वगैरह छोड़ के याद रखना, टेक्निकल जो भी सब्जेक्ट हो, आप कोई भी क्वेश्चन पेस्ट कर सकते हो। अदरवाइज पीडीएफ प्रॉपर तरीके से ऑफिशियल एग्जामपुर के ऐप पर मिलती है। प्ले स्टोर पे सर्च करना एग्जामपुर ऑफिशियल, तो आपको ऐप मिल जाएगा, आराम से आप उस ऐप को डाउनलोड कर सकते हो। और पीडीएफ फिर भी ना मिले तो ये मेल मेरी थी Vishal D C dot Exampur at the rate Gmail dot com, यहाँ पे आपको प्रॉपर तरीके से पीडीएफ मिल जाएगी। तो याद रखना कल का दिन जो आपका है वो आपको याद रखना है। इंपॉर्टेंट आपकी सबसे बड़ी खबर आपके सामने है कि कल झारखंड, बिहार, आपका एक और राज्य कौन सा था यार, एक और राज्य आपका है आ, केरल, जैसे इंडोनेशिया देश है, ऐसे बहुत से देशों के बारे में जानकारी, एक एक साल की करंट अफेयर्स, राज्यों के महत्वपूर्ण जनजातियों से संबंधित क्वेश्चंस सारे के सारे कल करंट अफेयर क्लास में सुबह पांच बजे हम लोगों को खत्म करने हैं। तो डेट याद रखना, कल सुबह पांच बजे SSC एग्जाम एग्जामपुर पर एमटीएस, यूपीएसआई, SSC जीडी और आने वाले अपकमिंग एग्जाम जैसे कि आपका ग्रुप डी रेलवे, एनटीपीसी सीबीटी 2, इनके लिए आप मेरे साथ जुड़ सकते हो सुबह पांच बजे एक नए जोश के साथ। तब तक के लिए आप सभी को इस समय टाइम ओवर खैर अपना हो ही गया है, मिलते हैं कल सुबह पांच बजे। तब तक के लिए सभी को जय हिंद, जय भारत।
नमस्कार साथियों, SSC जीडी का एग्जामिनेशन की डेट आउट हो चुकी है, तो एग्जामपुर लेकर आया है SSC जीडी का 60 दिन का टारगेट आचार्य बैच, जिसमें आपको मिलेंगी daily live classes, PDF notes, practice questions और भी बहुत कुछ। तो अपनी तैयारी को और भी मजबूत करें, अभी डाउनलोड करें एग्जामपुर का ऑफिशियल ऐप और जुड़े हमारे आचार्य बैच से। अधिक जानकारी के लिए दिए गए नंबरों पर कांटेक्ट कर सकते हैं।